हेलो गाइस, पिछले लेक्चर में हम nutritive value of fruits and vegetables पढ़े थे। आज से हम पोमोलॉजी स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम आज क्लासिफिकेशन ऑफ fruits पढ़ने वाले हैं। तो आज टोटल टेन क्लासिफिकेशन हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट क्लासिफिकेशन से। तो पहला क्लासिफिकेशन है botanicalclassification, ठीक है। तो botanicalclassification में हम मोनोकॉट्स और डाइकॉट्स के बेसिस पे दो पार्ट में डिवाइड किए हैं fruits को। तो पहला मोनोकॉट्स में है, तो मोनोकॉट्स में बाम फैमिली आती है, बी ए एम, ठीक है। बी से है ब्रोमिलिएसी, ए से है एरिकेसी और एम से है म्यूजेसी। तो ब्रोमिलिएसी में हमारा पाइनएप्पल आता है, एरिकेसी जिसमें प्लांटेशन क्रॉप याद रख सकते हैं आप, coconut, areca nut, oil palm, date palm और पल्मायरा पाम आता है, ठीक है। पल्मायरा पाम आपको बता दूं, जो वो तार का पेड़ जो होता है ना, उसको हम बोलते हैं पल्मायरा पाम। उसके जो fruits होते हैं उनको हम खाते हैं, ठीक है। वो हमारा fruits होता है, वो एरिकेसी फैमिली में आता है, ठीक है। नेक्स्ट जो एम से है वो है हमारा म्यूजेसी, जिस जो हमारा बनाना की फैमिली है। तो ये तीनों फैमिली बहुत इंपॉर्टेंट है मोनोकॉट्स की, बी ए एम बाम फैमिली, ठीक है। तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, वहाँ पे इंपॉर्टेंट का सिंबल दिया हुआ है, तो जो भी इंपॉर्टेंट्स बोला जा रहा है उसको आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक है। उसके बाद हम डाइकॉट्स को पढ़ेंगे। डाइकॉट्स में हमारा बहुत सारी फैमिली, मतलब बाम फैमिली को छोड़ के जितनी भी फैमिली है वो हमारा डाइकॉट्स में आएगी, ठीक है। तो डाइकॉट्स में सबसे पहले जो फैमिली है वो है एनाकार्डिएसी, बहुत इंपॉर्टेंट फैमिली है। मैंगो सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन जो है एनाकार्डिएसी से, वो हमारा मैंगो से पूछा गया है, ठीक है। उसके बाद कैश्यू है, पिस्ताचियो नट भी है, ठीक है। पिस्ताचियो नट भी हमारा एनाकार्डिएसी फैमिली से बिलोंग करता है। नेक्स्ट जो फैमिली है वो है एनोनेसी, जिसका एग्जाम्पल है कस्टर्ड एप्पल, बुलॉक हर्ट, ठीक है। नेक्स्ट जो फैमिली है वो है एपोसाइनेसी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, करोंदा की फैमिली है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट फैमिली है वो है कैरिकेसी, पपाया की फैमिली है। इबिनिएसी पर पर्सिमोन की फैमिली है। यूफोर्बिएसी, ये भी इंपॉर्टेंट है, आंवला की फैमिली है, ठीक है, आंवला। नेक्स्ट जो फैमिली है वो है गुटली फेरी, मैंगोस्टीन का फैमिली है। जुगलडिएसी, वॉलनट और पिकानट का फैमिली है। लोरेसी, एवोकाडो का फैमिली है। लेग्यूमिनेसी, टमरिंड का फैमिली है। Moraceae, jackfruit and fig का फैमिली है। Myrtaceae, guava and jamun, guava से भी क्वेश्चन पूछा गया है कि किस फैमिली से है, तो ये है माइट्रेसी फैमिली से, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें देखिए मैं दो दो बार इंपॉर्टेंट लिखी हूँ, ठीक है। तो इसको आपको सबसे ज़्यादा याद करके रखना है। माइट्रेसी जो है वो हमारा गुआवा और जामुन की फैमिली है। नेक्स्ट जो फैमिली है वो है ऑक्जेलिडेसी, कैरमबोला की फैमिली है। पैसीफ्लोरेसी, पैशन फ्रूट का फैमिली है और ये फ्रूट जो है वो स्मॉलेस्ट फैमिली, मतलब सबसे छोटी जो फैमिली है फ्रूट की वो हमारा पैसिफ्लोरेसी फैमिली है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है इससे। प्यूनेसी, प्यूनेसी ऑफकोर्स पोमेग्रेनेट की फैमिली है। प्रोटिएसी मैकाडेमिया नट का फैमिली है। रेमनेसी बेर की फैमिली है। रोजेसी, रोजेसी तो बहुत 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 इंपॉर्टेंट फैमिली है, इसमें बहुत सारे fruits आते हैं, loquat, apple, almond, apricot, sweet cherry, plum, pear, peach, strawberry, ठीक है। इतने सारे fruits आते हैं रोजेसी में, ठीक है। नेक्स्ट जो फैमिली है रूटेसी, ठीक है, इसको आप ट्रिक से भी याद रख सकते हैं। रूटेसी मीन्स रूठ जाना होता है ना, तो खट्टा टेस्ट, रूठना मीन्स सैडनेस, ठीक है, तो खट्टा टेस्ट से आप याद रख सकते हैं। Bel, mandarin, sweet orange, Kagzi lime, grapefruit, wood apple, lemon. Wood apple is bel, bel जो होता है ना उसको वुड एप्पल कहते हैं, ठीक है, तो वो और लेमन, ये सारे जो हैं fruits वो हमारे रूटेसी फैमिली से बिलोंग करते हैं, ठीक है। सेपिनिडिएसी लीची की फैमिली है, सपोटेसी सपोटा की फैमिली है, टिलिएसी फालसा की फैमिली है, विटेसी ग्रेप्स की फैमिली है, स्टेर स्टेरकुलेसी कोकोआ की फैमिली है, रूबिएसी कॉफ़ी की फैमिली है, थिएसी या कैमेलिएसी हमारे टी की फैमिली है और एक्टिनिडिएसी कीवी फ्रूट की फैमिली है, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी इम्पोर्टेंट जो मार्क किया गया है वो आपको याद रखना ही है, और अगर बाकी भी अगर आप याद कर सकते हैं तो नो प्रॉब्लम, अच्छी बात है, याद रखना चाहिए, ठीक है। तो ये थे हमारे botanicalclassification के बेसिस पे डिवीजन, मोनोकॉट एंड डाइकॉट, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा क्लासिफिकेशन है वो हमारा क्लाइमेट adaptability के बेसिस पे हमारा क्लासिफिकेशन है कि कौन से fruits किस क्लाइमेट में एडेप्टेड हैं, ठीक है। तो इसके बेसिस पे हमारा तीन तरह का फ्रूट होता है, tropical, sub tropical and temperate, ठीक है। तो हम पहले देखेंगे कि ट्रॉपिकल में हमारे कौन कौन से फ्रूट आते हैं, सब ट्रॉपिकल में कौन कौन से फ्रूट आते हैं और टेम्परेट में कौन कौन से फ्रूट आते हैं, ठीक है। तो ट्रॉपिकल ट्रॉपिकल की बात किया जाए तो इसमें टोटल ट्वेल्व फ्रूट आते हैं, ठीक है। Mango, papaya, banana, guava, pineapple, sapota, custard apple, jackfruit, carambola, persimmon, coconut, cashew. ये जो ट्वेल्व फ्रूट है वो हमारे ट्रॉपिकल में आते हैं। आपको इसमें कोई लॉजिक नहीं है, कोई ट्रिक्स नहीं है, आपको ये एज it is याद करना होगा, ठीक है। ये इससे क्वेश्चन पूछा जाता है, इसीलिए ये जितने भी क्लासिफिकेशन है बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसीलिए आपको एक एक चीज़ याद करना पड़ेगा। अब ट्रॉपिकल में ट्वेल्व fruits थे। नेक्स्ट जो क्लासिफिकेशन है that is सब ट्रॉपिकल। तो सब ट्रॉपिकल में हमारे टोटल एटीन fruits है, ठीक है।
जो कि है पहला मैंड्रीन, स्वीट ऑरेंज, बेर, फालसा, फिग, जामुन, लीची, आंवला, ग्रेप्स, करोंडा, एनोना, बेल, डेट पाम, pomegranate, avocado और लोक्वेट, ठीक है। ये सारे जो fruits हैं वो हमारे सब ट्रॉपिकल रीजन के fruits हैं। नेक्स्ट जो है वो है टेम्परेट रीजन के, तो apple, pear, peach, plum, ball, walnut, pecan nut, apricot, almond, cherry, strawberry, ये जितने भी दस fruits हैं ये सारे टेम्परेट रीजन के fruits हैं, ठीक है। तो आपको ये पूरा का पूरा याद करना होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो क्लासिफिकेशन है वो है मॉर्फोलॉजी के बेसिस पे। तो मॉर्फोलॉजी के बेसिस पे मेनली तीन तरह का fruits में डिवाइड किया गया है, सिंपल फ्रूट, एग्रीगेट फ्रूट और मल्टीपल fruits, ठीक है। सिंपल fruits को फर्दर दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, बेरी और मॉडिफाइड बेरी। एग्रीगेट fruits को डिवाइड नहीं किया गया है, एग्रीगेट fruits और multiple fruits as it is है, ठीक है। सिंपल फ्रूट को सिर्फ दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले हम सिंपल फ्रूट से स्टार्ट करते हैं। पहला है बेरी और दूसरा है मॉडिफाइड बेरी, ठीक है। तो बेरी से स्टार्ट करते हैं। बेरी जो होता है वो हमारे छोटे छोटे fruits जो होते हैं ना, जिनका आउटर लेयर ओवरी का होता है, वो होता है हमारा बेरी, ठीक है, जो पेरिकार्प होता है और उसी को हम खाते हैं। जो बेरी होता है उसमें सिर्फ अंदर में सीड होता है, ठीक है, और आउटर लेयर ओवरी होता है उसको, जिसका पेरिकार्प बोलते हैं, वही हमारा एडिबल पार्ट होता है, ठीक है, उसी को हम खाते हैं। Plant that bears berry is called basiferous. जो प्लांट बेरीज को बियर करती है या फिर बेरीज बनाती है उसको हम बेसिफेरस प्लांट बोलते हैं, ठीक है। अब बेसिफेरस का मतलब क्या होता है कि like berry but it not but it may not be berry, ठीक है। वो बेरी की तरह दिखता है लेकिन वो ज़रूरी नहीं है कि बेरी हो, ठीक है। बेसिफेरस प्लांट क्या होता है कि जो बेरीज को बनाती है, ठीक है, तो वो बेरीज हो भी सकते हैं और बेरीज नहीं भी हो सकते हैं, लेकिन बेरीज की तरह ही दिखेंगे, ठीक है। और दूसरा जो एक टर्म होता है वो है बैक्टेट। तो berry but not actually berry, ठीक है। ये बेरी होते हैं लेकिन ज़रूरी नहीं है कि बेरी होंगे, ठीक है। तो इन दोनों वर्ड में कन्फ्यूजन होता है, तो कन्फ्यूजन मत रखिए। बेसिफेरस में क्या होता है कि वो बेरीज होंगे लेकिन कभी कभी बेरीज नहीं भी होते हैं, लेकिन बैक्टेट में क्या होता है कि बेरीज जैसे दिखेंगे लेकिन एक्चुअली में वो बेरी होंगे नहीं, ठीक है। इसमें बेरी हो सकते हैं लेकिन इसमें बेरी नहीं होंगे, ठीक है। वो एक्चुअली बेरी की तरह दिखेंगे लेकिन होंगे नहीं बेरी, ठीक है। और इसमें दोनों केस है, बेरीज भी हो सकते हैं और या फिर बेरी नहीं भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा बेरी, जिसका एग्जाम्पल है बनाना, पपाया, ग्रेप्स, सपोटा, एवोकाडो और एरिका नट, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो है हमारा मॉडिफाइड बेरी। तो मॉडिफाइड का मॉडिफाइड बेरी का क्या मतलब होता है, complete part is not fleshy, there is stone, ठीक है। बेरी में क्या था कि हम इसको कंप्लीट पार्ट खा रहे थे, उसका एडिबल पार्ट हमारा पेरिकार्प था, पेरिकार्प से ही रहता है। जैसे ग्रेप्स में देख लीजिए कोई सीड नहीं होता है, सीडलेस वाला होगा वो हमारा बेरी में आएगा, ठीक है। मॉडिफाइड बेरी में क्या होता है मॉडिफाइड बेरी में होता है कि इसका कंप्लीट प्लांट जो होगा वो फ्लैशी नहीं होगा, इसके अंदर स्टोन पाया जाएगा, ठीक है। जैसे कि बलुस्टा हो गया, पोमीग्रेनेट, ठीक है। पोमीग्रेनेट में भी छोटे छोटे सीड होता है जिसको हम खा जाते हैं, उतनी बड़ी नहीं होती इसलिए खा जाते हैं, लेकिन पोमीग्रेनेट में भी सीड होता है, ठीक है। नेक्स्ट जो फैमिली है वो है एम्फीसार्का, जिसमें वुड एप्पल या बेल उसी को बोलते हैं, बेल आता है, ठीक है। पेपो वाटरमेलन होता है, उसमें भी सीड होता है। पोम हमारा एप्पल, पियर, लोक्वेट, क्विंस, ये सारे fruits में क्या होते हैं, स्टोन होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है ड्रूप या स्टोन, मैंगो, पीच, प्लम, बेर, कोकोनट, चेरी, कोकोआ, कॉफ़ी, ये सारे में भी स्टोन होते हैं। हेस्पिरिडम सिट्रस का है, ये जो है ना बलुस्ठा, एम्फीसार्का, पेपो, पोम, ये हमारा फ्रूट टाइप है इन fruits का, ठीक है। तो हेस्पिरिडम हमारा सिट्रस का फ्रूट टाइप है। नट हमारा cashew, litchi, cashew nut, walnut, pecan nut और रम्बुस्टन का हमारा फ्रूट टाइप है। कैप्सूल आंवला और कैरमबोला का फ्रूट टाइप है। कैरमबोला हम स्टार फ्रूट को बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें भी जो इम्पोर्टेंट लिखा गया है उसको आप याद रखिएगा, ठीक है। तो ये हमारा मॉर्फोलॉजी के बेसिस पे सिंपल फ्रूट का, का क्लासिफिकेशन ख़त्म होता है। नेक्स्ट है हमारा एग्रीगेट fruits. तो एग्रीगेट fruits को इटारियो भी कहते हैं, ठीक है। Fusion of multiple ovary. Aggregate fruits में क्या होता है कि हमारा, देखिए इसमें हमारा एक ओवरी था ना, सिंगल ओवरी था। एग्रीगेट fruits में क्या होता है, फ्यूजन हो जाता है बहुत सारे ओवरी का, ठीक है। जैसे कि custard apple, raspberry, custard custard apple देखे हो क्या, शरीफा में जो छोटे छोटे ब्लॉक्स जो दिखेंगे ना वो हमारे एक ओवरी को डिनोट करता है, ठीक है। तो उसमें क्या हुआ है कि बहुत सारे ओवरी का फ्यूजन हो गया है, ठीक है। तो उसका एग्जाम्पल है कस्टर्ड एप्पल या रस्पबेरी, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा क्लासिफिकेशन है डेट इज मल्टीपल fruits, जिसको हम कलेक्टिव fruits भी कहते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है ना, do not fuse ripe at same time bunch, each fruit is a true fruit, ठीक है। इसमें हमारा ओवरी फ्यूज नहीं होता है, इसमें क्या होता है वो सेम टाइम पे राइप होता है और जो हमारा ईच फ्रूट जो होता है ना, एक एक fruits, वो हमारा ट्रू फ्रूट को डिनोट करता है, ठीक है। और ये बंच में होता है, ठीक है। सिंगल मास को हम बोलते हैं इनफ्रक्टेंस, ठीक है। वो एक सिंगल मास जो होगा उसको हम इनफ्रक्टेंस कहते हैं। जैसे एग्जांपल इसका फिग हो गया, जैक फ्रूट हो गया, पाइनएप्पल हो गया, मलबेरी हो गया, एक्सेट्रा, ये सब जो है, ठीक है। पाइनएप्पल में जो भी आप ब्लॉक्स देख रहे हैं ना, वो हमारा एक सिंगल फ्रूट जो होता है, वो सिंगल फ्रूट वो एक ट्रू फ्रूट होता है, ठीक है। जैसे जैक फ्रूट में भी अंदर बहुत सारे fruits निकलते हैं ना, तो वो हमारा एक ट्रू फ्रूट होता है, ठीक है। तो ये था हमारा मल्टीपल fruits. मल्टीपल fruits के एग्जाम्पल जो है वो साइकनस फिग हो गए, और सोरोसिस फ्रूट टाइप में हमारा jack fruit, pineapple, mulberry, bread fruit आते हैं, ठीक है। साइकनस वाला इंपॉर्टेंट है, फिग वाला, ठीक है। नेक्स्ट जो क्लासिफिकेशन है अकॉर्डिंग टू फोटो पीरियड्स, ठीक है। तो फोटो पीरियड्स के अकॉर्डिंग क्या क्या क्लासिफिकेशन है, तो है हमारा लॉन्ग डे, शॉर्ट डे और डे न्यूट्रल, ठीक है। अब फोटो पीरियड्स टर्म 1920 में किसने दिया था, गार्नर एंड अलार्ड ने दिया था। फोटो पीरियडिज्म को डिस्कवर किया था 1920 में, ठीक है।
तो अगर एक दिन में ट्वेल्व आवर्स डे होता है, ट्वेल्व आवर नाइट होता है, तो डे में हमारा लाइट रहेगा और नाइट में हमारा ऑफकोर्स डार्क रहेगा, अंधेरा रहेगा। तो उसके according long day, short day और डे न्यूट्रल प्लांट में डिवीजन हुआ है। तो लॉन्ग डे में हमारा पैशन फ्रूट आता है, बनाना आता है और एप्पल आता है। शॉर्ट डे में हमारा स्ट्रॉबेरी, पाइनएप्पल एंड कॉफ़ी है। डे न्यूट्रल में हमारा पपाया, गुआवा एंड सनफ्लावर है, ठीक है। तो ये फोटो पीरियड्स के अकॉर्डिंग क्लासिफिकेशन था। नेक्स्ट है पॉलिनेशन के अकॉर्डिंग। तो पॉलिनेशन में हमारा सेल्फ और क्रॉस पॉलिनेशन होता है। तो सेल्फ पॉलिनेशन हमारा ग्रेप, पपाया एंड सपोटा में होता है। क्लिस्टोगैमी होता है, ठीक है, मतलब कि हमारा फ्रूट क्लोज होगा तभी फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, वो सेल्फ पॉलिनेशन होता है, क्लिस्टोगैमी उसको कहते हैं। ग्रेप्स, पपाया एंड सपोटा में होता है। Apricot, sister, citrus, peach, phalsa and dwarf coconut में होमोगैमी होता है, जो जिसमें हमारा मेल एंड फीमेल एक साथ मैच्योर होता है, ठीक है। तो ये सेल्फ पॉलिनेशन को प्रमोट की करेगा, इसीलिए इसका एग्जाम्पल है apricot, citrus, peach, phalsa and dwarf coconut, ठीक है। नेक्स्ट है क्रॉस पॉलिनेशन। तो क्रॉस पॉलिनेशन में हमारा कोकोनट, सपोटा एंड वॉलनट, जिसमें प्रोटेंड्री हो गया, जिसमें हमारा एंड्रोशियम मेल पार्ट पहले मैच्योर होगा, ठीक है। Banana, fig, pomegranate, plum and annona protogyny हो गया, फीमेल पार्ट पहले मैच्योर होगा। नेक्स्ट है papaya, date palm, betel vine, nutmeg, kiwi fruit dioecious होते हैं, ठीक है, अलग अलग प्लांट में मेल और फीमेल होता है। और नेक्स्ट एग्जांपल है फिग, जो गाइनोडायोशियस होता है, मतलब कि इसमें फीमेल पार्ट भी होगा और मेल पार्ट भी होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो क्लासिफिकेशन है वो है सेल्फ इनकॉम्पेटिबिलिटी, ठीक है। <clears throat> अब सेल्फ इनकॉम्पेटिबिलिटी को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, हेट्रोमॉर्फिक और होमोमॉर्फिक सेल्फ इनकॉम्पेटिबिलिटी। हेट्रोमॉर्फिक का मतलब होता है डिफरेंस इन मॉर्फोलॉजी। हेट्रो का मीन्स क्या होता है, अलग, होमो मीन्स सेम, ठीक है। तो हमारा मॉर्फोलॉजी जिसमें डिफरेंट होगा उसको हेट्रोमॉर्फिक सेल्फ इनकॉम्पेटिबिलिटी कहेंगे, जिसमें हमारा होमोमॉर्फिक मतलब मॉर्फोलॉजी सेम होगा उसको हम होमोमॉर्फिक सेल्फ इनकॉम्पेटिबिलिटी कहेंगे। और ये मॉर्फोलॉजी किस चीज़ का है, फ्लावर का, ठीक है। अगर मॉर्फोलॉजी हमारा डिफरेंट है फ्लावर का तो हमारा हेट्रोमॉर्फिक होगा, अगर सेम मॉर्फोलॉजी है फ्लावर का तो वो हमारा होमोमॉर्फिक होगा, ठीक है। हेट्रोमॉर्फिक में नो फ्रूट क्रॉप, कोई भी फ्रूट क्रॉप हमारा हेट्रोमॉर्फिक नहीं है, सारे हमारा होमोमॉर्फिक है, ठीक है। फर्दर होमोमॉर्फिक को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, स्पोरोफाइटिक सेल्फ इनकॉम्पेटिबिलिटी और गैमेटोफाइटिक सेल्फ इनकॉम्पेटिबिलिटी। स्पोरोफाइटिक का क्या मतलब है कि जीन प्रॉब्लम होगा पॉलन प्रोड्यूसिंग प्लांट में, ठीक है। जो प्लांट हमारा पॉलन को प्रोड्यूस करेगी उसमें जीन प्रॉब्लम होगा, ठीक है, जीन में प्रॉब्लम होगा। और गैमेटोफाइटिक में हमारा गैमेट में प्रॉब्लम होगा, ठीक है, जो प्लांट हमारा पॉलन प्रोड्यूस करेगी। अब इसका एग्जांपल है मैंगो, आंवला, कोकोआ। और गैमेटोफाइटिक का एग्जांपल है ber, loquat, pineapple, apple, pear, apricot, almond, ठीक है, चेरी, ठीक है। एक और एग्जांपल है नीचे चेरी, ठीक है। तो इसको ना एज इट इज़ याद रखना है, इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, वरना हम जेनेटिक्स में पहुंच जाएंगे, तो उतना हमें नहीं पढ़ना है। आप बस स्पोरोफाइटिक का मतलब समझिए और गैमेटोफाइटिक का मतलब समझिए कि हमारा गैमेट में प्रॉब्लम होगा और स्पोरोफाइटिक में हमारा जीन में प्रॉब्लम होगा, और उसके एग्जाम्पल आपको याद रखना है। मेन जो है वो आपका एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल से ही क्वेश्चन आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्लासिफिकेशन की तरफ मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्लासिफिकेशन है हमारा सॉल्ट टॉलरेंस, ठीक है। अब सॉल्ट टॉलरेंस में भी तीन क्लासिफिकेशन है, हाईली टॉलरेंट, मीडियम टॉलरेंट और हाईली सेंसिटिव। तो हाईली टॉलरेंट जो हमारे fruits हैं वो है हमारे डेट पाल्म, बेर, आंवला, गुआवा, कोकोनट और खिरनी, ठीक है। और मीडियम टॉलरेंट के जो fruits हैं वो हमारा पोमीग्रेनेट है, कैश्यू है, फिग है, जामुन है, फालसा है। हाईली सेंसिटिव में देखा जाए तो मैंगो है, एप्पल है, सिट्रस, पियर, स्ट्रॉबेरी है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्लासिफिकेशन है वो है हमारा एसिड टॉलरेंस। तो हाईली और मीडियम में है इसमें सिर्फ। हाईली में हमारा strawberry, fig, raspberry, bell, plum, मतलब ये सारे fruits जो है वो एसिड को टॉलरेट कर सकते हैं। और मीडियम टॉलरेंट में हमारा पाइनएप्पल, एवोकाडो और लीची है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्लासिफिकेशन है वो क्लाइमो climacteric एंड नॉन climacteric के अकॉर्डिंग है। तो climacteric का क्या मतलब होता है कि हमारा fruits जो है उसको हम हार्वेस्ट करेंगे उसके बाद भी वो राइप हो जाएगा, ठीक है। उसके अंदर फिजियोलॉजिकल चेंजेस होते रहते हैं तो वो क्या कर हो जाता है, फिर राइप हो जाता है। नॉन climacteric का मतलब होता है कि वो हम हार्वेस्ट करने के बाद उसको नहीं पका सकते, उसको हम नॉन climacteric कहते हैं, ठीक है। तो climacteric में हम एग्जाम्पल्स में मूव करने से पहले हम एक बार देख लेते हैं। हार्ड से सॉफ्ट की तरफ मूवमेंट होता है climacteric में। हार्ड क्यों रहता है? क्योंकि उसमें मिडिल लैमेला प्रेजेंट होता है जो कि हमारा कैल्शियम और मैग्नीशियम पैक्टेट से बना रहता है। और वो जो हमारा हार्ड मिडिल लैमेला जो होता है ना आउटर सरफेस पे, वो हमारा सॉफ्ट में हो जाता है। अब सॉफ्ट कैसे हो जाता है? तो मिडिल लैमेला जो होता है वो हमारा डिजॉल्व हो जाता है, डिसोल्यूशन हो जाता है उसका। तो इसीलिए जो फ्रूट हार्ड रहता है ना वो हमारा सॉफ्ट में कन्वर्ट हो जाता है, तो इसीलिए वो हमारा climacteric फ्रूट होता है और वो हमारा राइप हो जाता है। फिर अब एग्जाम्पल की तरफ मूव करते हैं। तो climacteric और नॉन climacteric में क्या क्या होता है? तो climacteric में हमारा मैंगो है, बनाना है, sapota, guava, papaya, apple, pear, peach, plum, fig, annona, apricot, kiwi and and passion fruit. ये सारे जो fruits हैं इसको हम राइप कर सकते हैं हार्वेस्टिंग करने के बाद, लेकिन नॉन climacteric में ऐसा नहीं है, उसको हम हमें पेड़ पे ही पकने देना होगा, ठीक है। जिसके एग्जाम्पल है citrus, grape, pineapple, jamun, pomegranate, lychee, cashew, cherry, strawberry, ber, walnut, sorry walnut नहीं है, वाटरमेलन एंड रस्पबेरी, ठीक है। तो ये सारे fruits जो हैं वो हमारे नॉन climacteric होते हैं। अब एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो डी ग्रीनिंग एजेंट है, ठीक है। डी ग्रीनिंग एजेंट क्या होता है? जैसे देखिए हमारा जब फ्रूट मैच्योर होता है तो वो ग्रीन स्टेज में होता है, ठीक है।
और जब वो हमारा राइप होता है तो उसमें कलर चेंजेस होते हैं, वो रेड, येलो या फिर डिफरेंट कलर्स में चेंज हो जाते हैं, ठीक है। तो वो डी डी ग्रीनिंग एजेंट क्या होता है, इथिलीन। इथिलीन ही हमारा रिस्पॉन्सिबल है फ्रूट को राइप करने में, ठीक है। तो वो क्या करता है ना, ग्रीन कलर जब वो फ्रूट हमारा मैच्योर है तो जो ग्रीन कलर होता है ना उसको डी ग्रीनिंग कर देता है, मतलब ग्रीन कलर को हटा देता है इथिलीन हमारा। तो उससे क्या होता है, हमारा कलर चेंज हो जाता है। Use to change green colour of citrus family, ठीक है। इथिलीन का यूज़ किया जाता है सिट्रस फैमिली जो होते हैं ना उनमें, जैसे मान लीजिए कि सिट्रस को हम तोड़ लिए, ठीक है, तो वो हमारा कच्चा है, पकेगा तो नहीं है वो, क्योंकि वो नॉन climacteric है, तो उसमें डी ग्रीनिंग भी किया जाता है, ठीक है। इथिलीन का यूज़ करके ग्रीन पिगमेंट जो होता है उसको हटा दिया जाता है, कलर चेंज कर दिया जाता है ग्रीन ग्रीन को, ठीक है। सिट्रस फैमिली में किया जाता है ये ये चीज़, ठीक है। तो उसी को डी ग्रीनिंग एजेंट इथिलीन को यूज़ करते हैं डी ग्रीनिंग एजेंट की तरह, ठीक है। तो ये हमारा सिट्रस फैमिली में किया जाता है ग्रीन कलर को हटाने के लिए। नेक्स्ट जो है वो इथिलीन ट्रीटमेंट दिया जाता है, break down chlorophyll and and allow yellow और orange carotenoid pigment to express, ठीक है। इथिलीन ट्रीटमेंट वही चीज़ दूसरे लैंग्वेज में लिखा है, इथिलीन ट्रीटमेंट ही दे रहे हैं। उससे क्या होगा, हमारा क्लोरोफिल मतलब जो ग्रीन पिगमेंट होता है वो उसका ब्रेकडाउन हो जाएगा, और ब्रेकडाउन होने के बाद हमारा येलो या ऑरेंज कैरोटेनॉइड पिगमेंट जो होगा वो एक्सप्रेस होगा, वो दिखाई देगा, ठीक है। तो ये इथिलीन ट्रीटमेंट किया जाता है अलग अलग fruits में, सिट्रस फैमिली में भी किया जाता है ग्रीन पिगमेंट को हटाने के लिए, ठीक है। अब नेक्स्ट जो है कि हम पकान मतलब fruits को राइप करने के लिए क्या क्या चीज़ यूज़ करते हैं, तो use of calcium carbide, calcium carbide का यूज़ करते हैं। ये बैन हो गया है, ठीक है, लेकिन फिर भी हमें याद रखना है क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। बैन हो गया फिर भी क्वेश्चन आते हैं इससे, इसको यूज़ नहीं करना चाहिए, बहुत हार्मफुल होता है। चलिए देखते हैं कैसे हार्मफुल है, ठीक है। तो देखिए कैल्शियम कार्बाइड जब वाटर के साथ रिएक्ट करेगा तो हमारा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाएगा प्लस एसिटिलीन गैस हमारा रिलीज होता है, ठीक है। तो एसिटिलीन गैस जो होता है ना, यही हमारा आ, ये फ्रूट राइपनर है, ठीक है, आर्टिफिशियल फ्रूट राइपनर है एसिटिलीन, ठीक है। Affect on nervous system by blocking O two supply, ठीक है। क्या करता है ना, हमारे नर्वस सिस्टम को ब्लॉक कर देता है, ऑक्सीजन नहीं जाएगा तो हमारा नर्वस सिस्टम क्या हो जाएगा, उसको ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो वो ऑफकोर्स डेड हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे नर्वस सिस्टम पे अफेक्ट करता है एसिटिलीन गैस, इसीलिए बहुत हार्मफुल है ये, ठीक है। In India use of calcium carbide is banned by prevention of food adulteration act, ठीक है। पीएफए ने इसको बैन कर दिया है, ठीक है। Prevention of food adulteration act ने इसको बंद कर दिया है, ठीक है। इंडिया में बैन है ये, इसका यूज़ नहीं करना है, ठीक है। लेकिन फिर भी आप ये याद रखिएगा क्योंकि इससे क्वेश्चन आता है, ठीक है, और रिएक्शन भी याद रखिएगा। कैल्शियम कार्बाइड हमारा वाटर के साथ रिएक्ट करके कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाता है और एसिटिलीन गैस का गैस रिलीज करता है, और यही एसिटिलीन गैस ही यूज़ किया जाता है आर्टिफिशियल फ्रूट राइपनर की तरह, और ये बहुत हार्मफुल है, हमारे नर्वस सिस्टम पे अफेक्ट करता है, ठीक है।
तो अब इंडस्ट्रियल ग्रेड प्रिपरेशन, मतलब इंडस्ट्रियल ग्रेड पे क्या यूज़ हो रहा है? अगर कैल्शियम कार्बाइड बैन कर दिया गया है तो किस चीज़ का यूज़ कर रहे हैं हम फ्रूट को राइप करने के लिए, ठीक है। तो इंडस्ट्रियल ग्रेड पे दो टॉक्सिक सब्सटेंस का यूज़ किया जाता है, आर्सेनिक और फॉस्फोरस, ये भी हमारा टॉक्सिक सब्सटेंस है, ठीक है। इंडस्ट्रियल ग्रेड पे इसका यूज़ किया जाता है, लेकिन ये भी हार्मफुल है। जो हमारा नेचुरल बोल सकते हैं या फिर जिसका हम, जिसे हमें यूज़ करना चाहिए, जो हमारे लिए हार्मफुल नहीं है, वो है हमारा इथिलीन, ठीक है। यूज़ ऑफ इथिलीन, इथिलीन का भी यूज़ किया जाता है। ये है natural plant hormone gaseous form, ठीक है। नेचुरल प्लांट हार्मोन है हमारा इथिलीन। बहुत सारे climacteric fruits में ये प्रेजेंट होता है, fruits में पहले से ही, तभी तो हमारा fruits राइप हो रहा है ना, ठीक है। तो ये नेचुरल प्लांट हार्मोन है, गैशियस फॉर्म में प्रेजेंट होता है। In pure form ethylene is flammable, ठीक है। अगर इसको प्योर फॉर्म में यूज़ करेंगे तो इससे ये आग भी लग सकता है इथिलीन में, ठीक है। इसीलिए इसका लेस देन थ्री नहीं, greater than three percent concentration अगर यूज़ करेंगे तो ये हमारा फ्लेमेबल होता है। ग्रेटर देन थ्री नहीं, हमें less than three three percent concentration ही इसका यूज़ करना चाहिए, ठीक है। Always used in dilute ethylene gas mixture, इसको हमेशा डाइल्यूट, देखो प्योर फॉर्म क्या है, फ्लेमेबल है ना, हमारा आग लग सकता है, इसलिए हम इसको, हमें इसको डाइल्यूट फॉर्म में गैस मिक्सचर को यूज़ करना चाहिए, ठीक है। Avoid pure form used in optimum condition, ठीक है। प्योर और एक प्रॉपर कंडीशन में इसको यूज़ करना चाहिए और प्योर फॉर्म को अवॉइड करना चाहिए, ठीक है। अब रिक्वायरमेंट क्या है, इथिलीन गैस को यूज़ करना है तो हमें एयर टाइट रूम चाहिए with adequate ventilation. Air tight room होना चाहिए और प्रॉपर वेंटिलेशन होना चाहिए ताकि एयर का मूवमेंट होता रहे हमारा, ठीक है। टेम्परेचर हमारा 18 टू 25 डिग्री सेल्सियस चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए ज़्यादातर fruits के लिए, यही टेम्परेचर मायने रखता है, ठीक है। रिलेटिव ह्यूमिडिटी हमारा 90 टू 95 परसेंट होना चाहिए। इथिलीन कंसंट्रेशन हमारा 10 टू 100 ppm होना चाहिए, ये भी ज़्यादातर fruits के लिए कॉमन है, ठीक है। ड्यूरेशन ऑफ ट्रीटमेंट मतलब हमें कितने देर तक ट्रीट करना है इथिलीन का, वो हमारा 24 टू 74 आवर्स होना चाहिए, या फिर हमारा ये fruits टाइप पे या फिर fruits के मैच्योरिटी स्टेज पे भी डिपेंड करता है, ठीक है। लेकिन ये कॉमन मतलब जनरल हमारा टाइम दिया हुआ है कितना ड्यूरेशन तक हमें करना है, तो वो है हमारा 24 टू 74 आवर्स, ठीक है। अब आर्टिफिशियल सोर्स जो है वो हमारा है इथरेल और इथेफोन, ठीक है। टोमेटो और बनाना में इथेफोन का यूज़ किया जाता है और इथरेल का भी यूज़ किया जाता है, ये हमारा आर्टिफिशियल सोर्स है। और इथिलीन जो हम अभी पहले पढ़े वो हमारा नेचुरल सोर्स है, नेचुरल प्लांट हार्मोन है, ठीक है। आर्टिफिशियल में इन दोनों का यूज़ किया जाता है। अब लास्ट जो क्लासिफिकेशन है वो हमारा fruits, एरोमा, एसिड और इन्फ्लोरेसेंस, ठीक है। बहुत सारे fruits में क्या किस क्या एरोमा होते हैं, क्या एसिड पाया जाता है और इन्फ्लोरेसेंस क्या होता है वो हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जो fruits है वो है एप्पल। एप्पल में एरोमा हमारा होता है ethyl two methyl butyrate butyrate के कारण, ठीक है।
राइप एप्पल में ये पाया जाता है हेक्सानोल हमारा most common in all green fruit unripe, ठीक है। ज़्यादातर जो फ्रूट अनराइप होंगे ना या मैच्योर फ्रूट ग्रीन वाले जो फ्रूट होंगे उनमें हमारा हेक्सानोल पाया जाता है, ठीक है। और एप्पल राइप एप्पल जो पका हुआ एप्पल होता है उसमें इथाइल टू मिथाइल ब्यूट्राइट पाया जाता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उठता है इससे, ठीक है, आता है इससे, तो इसको आप याद रखिएगा। एसिड जो होता है वो हमारा सिट्रिक एसिड हमारा बेरीज में होता है, सिट्रस, गुआवा, पियर, पाइनएप्पल में सिट्रिक एसिड पाया जाता है। और मैलिक एसिड हमारा apple, banana, plum, cherry, melon, ठीक है, इन सारे में मैलिक एसिड पाया जाता है। इन्फ्लोरेसेंस को हम लास्ट में पढ़ेंगे, पहले हम नेक्स्ट fruits पे पढ़ते हैं, ठीक है। बनाना है नेक्स्ट फ्रूट। मैं जैसे बताई कि ग्रीन fruits जो होंगे या कच्चा फ्रूट होगा उसमें हेक्सानॉल होता है, ठीक है। राइप बनाना में हमारा यूजिनॉल पाया जाता है और आइसोपेंटोल, अगर ओवर राइप केला अगर बहुत ज़्यादा पक गया है तो उसमें हमारा आइसोपेंटेनॉल पाया जाता है, ठीक है। अब ग्रेप में हमारा नूटाकोटोन होता है, लेमन में हमारा सिट्रल होता है और ऑरेंज में हमारा वैलेंसीन होता है, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं इन्फ्लोरेसेंस। तो इन्फ्लोरेसेंस हमारा सॉलिटरी में हमारा कौन कौन सा fruits आता है, आलमंड, पियर, पियर नहीं है, पीच है, sorry, almond, peach, apricot, guava, quince, orange. Orange जो होता है वो ट्राइफोलिएट होता है, इसमें पत्ती जो, जो लीव्स होगा ना वो तीन पार्ट में डिवाइड होता है, ठीक है। तो सॉलिटरी हमारा इन्फ्लोरेसेंस में एग्जाम्पल था almond, peach, apricot, guava, quince और ऑरेंज। दूसरा जो इन्फ्लोरेसेंस है वो हमारा है रेसमोज। अब रेसमोज में भी बहुत सारे आते हैं, रेशमी आता है, कैटकिंस आता है और कोरियम्ब आता है, ठीक है। तो रेशमी में हमारा ब्लैकबेरी है, गूसबेरी है, रेस्पबेरी है। कैटकिंस में हमारा मलबेरी है, चेस्टनट है, वॉलनट है, पिकानट है और कोरियम में हमारा पियर है, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो हमारा है काइमो सॉलिटरी, ठीक है। इसमें हमारा सपोटा, सिट्रस, स्ट्रॉबेरी, फालसा, पर्सिमोन और पपाया आता है। नेक्स्ट इन्फ्लोरेसेंस है काइमोस फेसिकल, जिसमें हमारा स्वीट ऑरेंज, बेर, प्लम, चेरी आता है, ठीक है। नेक्स्ट जो है हमारा इन्फ्लोरेसेंस वो है काइमोस पैनिकल, जिसमें हमारा ग्रेप्स, लीची, मैंगो, लोक्वेट और पिस्ताचियो नट आता है। नेक्स्ट है स्पेडिक्स, जिसमें हमारा coconut, date, date palm, areca nut और बनाना। बनाना से क्वेश्चन पूछा गया है तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और हाइपेंथोडियम, इससे भी क्वेश्चन आया गया है, इसमें फिग और पोमीग्रेनेट है, ठीक है। तो ये हमारे क्लासिफिकेशन टेन जो क्लासिफिकेशन थे वो कंप्लीट हो गया। I hope आपको ये समझ में आया होगा लेक्चर, ठीक है। इसमें सारा चीज़ याद करने वाला है, ठीक है, ये रटने वाला है। इसमें आपको मेन एग्जाम्पल्स याद रखना है कि किस क्लासिफिकेशन का क्या क्या एग्जाम्पल है, ठीक है। एग्जाम्पल से ही क्वेश्चन आते हैं, तो इस लेक्चर्स को बार बार देखिए ताकि आपको एग्जाम्पल याद हो जाए। लिख लिख के याद कीजिए, आपको जल्दी याद होगा और बहुत दिन तक याद रहेगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you, thanks for watching.